सबसे अधिक कोरोना संक्रमित मरीजों के साथ ही मुंबई एक दूसरे संकत की ओर बढ़ रहा है मेडिकल स्टाफ और अस्पताल की नर्सों को कोरोना पॉजिटिव निकलने के बाद मुंबई के कई बड़े नीजी अस्पताल बंध होते जा रहे है शुक्रवार को शेहर के अस्पतालों के 19 हेल्थ वर्कर कोरोना संक्रमित पाए गए इसे के साथ मेडिकल स्टाफ के संक्रमित होने का आकड़ा लगबग 100 हो गया है कोरोना के फ्रेंट लाइन मेडिकल वर्करों के बीच संक्रमन बढ़ने के चलते मुंबई में प्राइवेट अस्पतालों से ततकाल रूप से सेफटी कीट अतिविक वेतन और ट्रांसपोर्ट मुहया कराने को कहा गया है भाटिया अस्पताल की 14 करमियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई जिसमें 10 नर्स, 2 डॉक्टर और 1 फीजियो थेरिपिस्ट शामिल है इसके बाद अस्पताल को सील कर दिया दादर के शूश्रुशा होस्पिटल में दो नर्स कोरोना संक्रमित पाई गई जिसके बाद अस्पताल में मरीजों की भरती रोक दी गई है इसी के साथ 48 घंटे के अंदर सभी मरीजों को डिस्चार्च कर दिया जाएगा मुंबई के बड़े अस्पताल जैसे जस लोग वोक हार्ट और भाटिया अस्पताल में सेफटी प्रोटकॉल पर सवाल उठने लगे है एक सिविक अधिकारी ने बताया कि सभी प्रोटकॉल के साथ कुछ हद तक संक्रमन को रोका जा सकता है उन्होंने बताया कि उधारन के लिए अभी तक डॉक्टर या स्टाफ में संक्रमन का केस नहीं आया है प्राइवेट अस्पताल के एक वरिष्ट मैनेजमेंट अधिकारी ने बताया कि अस्पतालों में संक्रमन के कुछ मामले का अनुमान था क्यूंकि हम COVID-19 के सक्रिय मामलों को देख रहे थे हाला कि PPE कीट की कमी और अधिक संक्रमित मरीजों को चलते अस्पताल के स्थिथी चिंता जनिक हो गई है ब्रिच केंडी अस्पताल में दो नर्स कोरोना पॉजिटिव पाई गई है जहां कुछ दिन पहले ही 180 नर्सों को कॉरंटाइन करने के बाद सिर्फ एमेरजेंसी और ICO से वाई दी जा रही थी प्राइवेट अस्पताल की स्थिती पर BMC कमिशनल प्रविन परदेशी ने कहा कि प्राइवेट अस्पतालों की इस समय सक्त जरूरत है उन्होंने कहा कि कुछ मरीज प्राइवेट अस्पताल में जाना प्रेफर करते हैं और इन में से कुछ COVID-19 के केस में अच्छा काम भी कर रहे है वो कहते हैं कि अगर एक अस्पताल संक्रमित होता है तो उसे प्रोटकॉल के तहट टेस्टिंग और परिसर को डिस इंफेक्टेट करना जरूरी है ये सब होने के बाद अस्पताल फिर से शुरू हो सकता है साउथ मुंबई के एक अस्पताल की नर्स ने अस्पताल प्रशासन पर आरोप लगाया है उन्होंने कहा है कि हमारी दशा के बावजूत PPE कीट केवल COVID-19 वाडो में काम करने वाले लोगों को ही नहीं दिया गया यहां तक ही जिन में वाइरस के लक्षन दिख रहे हैं उनकी भी शीफ लगा दी गई जब वो बहुत बिमार हो गए तब छुट्टी दी गई United Nurse Association की एक नर्स ने कहा कि अधिकतर नर्से केरल से है आठ से बारा लोगों के बीच, हॉस्टल और अपार्टमेंट में रहती है ऐसे में संक्रमन फैलने की बहुत संभावना है अधिकतर का ना ही कोई टेस्ट हुआ है और ना ही उन्हें कोरंटाइम किया गया है तो इसी के साथ प्रहार टेम्स की सभी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुचे ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें